विकास लक्ष्य यानी कि Sustainable development goals, जिनको आप SDG गोल के नाम से जानते हैं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है for all the competitive exams. एक दो प्रश्न आपको इस टॉपिक से देखने को मिल ही जाते हैं और कई बार हम उसमें गलतियां करके चले जाते हैं, क्योंकि एक तो ये संख्या में सत्रह हैं, इनको याद करना मुश्किल होता है। दूसरी बात ये होता है कभी-कभी आपस में ये इतने मिलते जुलते हैं कि कभी-कभी लगता है कि इसका ये सही होगा, इसका ये सही होगा और गलत हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स ये इतना भी मुश्किल नहीं है। ये सारे गोल्स संख्या में भले ही सत्रह हैं, लेकिन अगर आप इनको एक बार क्रम से याद करने कहानी के रूप में, तो ये जीवन भर के लिए आपको याद हो जाते हैं। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, ये जीवन भर आपको नहीं भूलेंगे। आपको कोई सोते हुए से भी उठा लेगा और पूछ लेगा कि बताओ climate action किस नंबर का SDG गोल है, आप बता देंगे। पहला गोल क्या है, अंतिम गोल क्या है, क्या है, कैसे है, सब आपको बिल्कुल रट जाएगा। बशर्ते कि आप ये पूरा वीडियो ध्यान से सुन लें और पूरी कहानी को एक बार आत्मसात कर लें। सबसे पहले बात करेंगे सतत विकास लक्ष्य होते क्या हैं। तो देखो फ्रेंड्स, ये जो SDG Goals हैं, इनका कंसेप्ट रियो 2012 में प्रस्तावित किया गया था। ठीक है, रियो 2012 में SDG Goals प्रस्तावित किए गए और वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा की जो सत्तरवीं बैठक हुई थी उसमें 2030 सतत विकास हेतु एजेंडा के तहत सदस्य देशों द्वारा सत्रह विकास लक्ष्य तथा एक सौ उनहत्तर प्रयोजन अंगीकृत किए गए थे। तो यहाँ पर सवाल उठता है कि क्या है आखिर ये सतत विकास लक्ष्य। तो देखो फ्रेंड्स, पर्यावरण तथा विकास पर विश्व आयोग जिसकी स्थापना हुई थी 1983 में, इसके अंतर्गत जो बर्टलैंड कमीशन गठित किया गया था, तो बर्टलैंड कमीशन के द्वारा जारी एक रिपोर्ट थी जो कि आई थी 1987 में। इसके अनुसार जो सतत विकास है उसकी परिभाषा दी गई है। क्या कहा गया है कि आने वाली पीढ़ी की अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु विकास ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। मतलब ये कि हम वर्तमान में जो भी उपभोग कर रहे हैं उससे आगे आने वाली जो पीढ़ी है वो प्रभावित ना हो। जैसे कि पृथ्वी की जो उर्वरा शक्ति है वो प्रभावित नहीं होनी चाहिए। हालांकि फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं कि पृथ्वी की जो उर्वरा शक्ति है, पृथ्वी जितना मानवता के लिए, समस्त जीव जंतुओं के लिए प्रोड्यूस कर सकती है, तो उसके लिए एक लिमिट होती है। मतलब पूरे साल के लिए पृथ्वी जितना उत्पन्न करती है हम उसे उससे कम समय में, कभी-कभी दस महीने में, कभी-कभी ग्यारह महीने में ही सारे संसाधन का उपयोग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे तो एक अर्थ ओवरशूट डे इसलिए मनाया जाता है, यानी कि पृथ्वी ने तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए जो संसाधन उत्पन्न किए हैं उनको हम कितने, किस डेट तक पहले ही कंज्यूम कर लेते हैं। जैसे कि 2024 में यह दिवस 1 अगस्त को मनाया जाएगा। हालांकि हर साल ये दिवस वेरी करता है, कहीं कहीं पर ये 25 जुलाई भी लिखा गया है, तो एग्जैक्ट डेट तो आपको जिस दिन मनाया जाएगा उसी दिन आपको पता चलेगी। लेकिन ये है कि 2024 में इसे 1 अगस्त को मनाने की बात की गई है। 2023 में इसे 2 अगस्त को मनाया गया था। इसे जो है डिक्लेयर किया गया है किसके द्वारा, ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क के द्वारा। इसी प्रकार से पृथ्वी पर जो प्लास्टिक हम लोग उपयोग करते हैं तो उसके भी मतलब जो प्लास्टिक है वो कितना जो है पृथ्वी कंज्यूम कर सकती है, पृथ्वी कितना उसको आत्मा आत्मसात कर सकती है, उसके लिए भी एक ओवरशूट डे तय किया गया है जो कि इस साल 5 सितंबर को मनाया गया है। यानी कि 2024 में प्लास्टिक ओवरशूट डे ये 5 सितंबर को आएगा। खैर ये दोनों दिवस इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के लिए, लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे कि 2015 में जो संयुक्त राष्ट्र महासभा की बैठक हुई थी और जिसके अंतर्गत ये SDG गोल तय किए गए थे 2016 से लेकर 2030 तक के लिए, उसकी जो थीम थी क्या थी? थीम थी अपनी दुनिया में बदलाव, टिकाऊ विकास के लिए 2030 का एजेंडा। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा कि इसमें कुल मिला के 17 लक्ष्य हैं और एक सौ उनहत्तर प्रयोजन हैं। कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है। अब हम देखेंगे कि ये जो 17 लक्ष्य हैं कौन-कौन से हैं और इनको आप कैसे याद कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम लक्ष्यों को देख लेते हैं ताकि एक बार आउटलाइन मिल जाए कि आखिरी लक्ष्य है क्या, फिर हम इनको याद करेंगे एक कहानी के रूप में। देखो फ्रेंड, सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है, मान लो कोई आपसे ये पूछ ले कि पहला लक्ष्य क्या है, SDG गोल का पहला क्या है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका गरीबी उन्मूलन, नो poverty पहला हो गया। और सबसे जो अंत में है सत्रहवां, वो कौन सा है? वो है कि पार्टनरशिप, मतलब एक दूसरे का सहयोग करें इन लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए। तो पहला और अंतिम तो रट गया आपको, पहला हो गया गरीबी उन्मूलन, नो poverty, और अंतिम क्या हो गया, गरीबी उन्मूलन के लिए सभी देशों के द्वारा पार्टनरशिप। ठीक है, तो पहला और अंतिम रट गया। अब दूसरा क्या है, गरीबी उन्मूलन के बाद आता है शून्य भूख, तीसरा हो जाएगा अच्छा स्वास्थ्य व खुशहाली, चौथा है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा। देखो अभी मैं बताऊंगा आपको, पूरी कहानी समझाऊंगा, पहले आप इनको देख लीजिए एक बार। पांचवा है आपका लैंगिक समानता, छठा है स्वच्छ जल व अ स्वच्छ जल व स्वच्छता, ठीक है, मतलब क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। सातवां है आपका सस्ती एवं स्वच्छ ऊर्जा, आठवां हो जाएगा अच्छा कार्य और आर्थिक विकास, नौवां हो जाएगा उद्योग नवाचार व बुनियादी ढांचा, दसवां हो जाएगा असमानता कम करना, ग्यारहवां है टिकाऊ शहर और समुदाय, बारहवां हो जाएगा जिम्मेदार उपभोग व उत्पादन, तेरहवां है जलवायु कार्रवाई climate action, चौदहवां हो जाएगा जल के नीचे जीवन, पंद्रहवां हो गया पृथ्वी पर जीवन, सोलहवां हो गया शांति व न्याय के लिए मजबूत संस्थाएं, peace and justice strong institution, और सत्रहवां ये आपको याद है लक्ष्य प्राप्त करने के लिए साझेदारी, पार्टनरशिप टू अचीव गोल्स। ठीक है, अब एक कहानी यहाँ पर बनती बड़ी ज़बरदस्त, वो कहानी आप ध्यान से समझो।
तो यहाँ पर हमने क्या याद किया कि जो हमारे सत्रह SDG GOALS हैं उसमें जो पहला गोल है वो क्या है, वो है नो poverty, ठीक है। और अंतिम क्या है कि नो poverty के लिए मिलकर काम करना, यानी कि पार्टनरशिप। तो पहला क्या हो गया, नो poverty, और अंतिम क्या हो गया आपका, पार्टनरशिप, ठीक है। पहला और अंतिम याद हो गया, बिल्कुल याद हो गया होगा आपको। अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि गरीबी उन्मूलन होगा कैसे, ठीक है। ये कहानी समझो, हमें सारी बात बस इसी पर लेकर आनी है कि गरीबी उन्मूलन होगा कैसे। तो गरीबी उन्मूलन के लिए सबसे पहला काम क्या होगा, शून्य भूख, ये हमारा दूसरा लक्ष्य है। अब हमारा जब भूख शून्य हो गया, मतलब हमने भूख को मिटा दिया, अगर किसी भूखे को आपने भोजन दे दिया तो उसका स्वास्थ्य क्या हो जाएगा, वो अच्छा हो जाएगा। तो ये हो गया आपका तीसरा लक्ष्य, अच्छा स्वास्थ्य व खुशहाली। मतलब किसी को आपने खाना खिला दिया, उसकी भूख मिटा दी, अब क्या हो जाएगा, उसका स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा और वो खुश हो जाएगा। जब उसका स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा और वो खुश हो जाएगा, गुड हेल्थ एंड वेलबींग के बाद, तब उसे ज़रूरत क्या पड़ेगी कि चलो भैया हम तुमको ट्रेनिंग देते हैं, हम तुमको शिक्षा देते हैं ताकि तुम अच्छा स्वास्थ्य, खुशहाली और अपनी भूख को मिटा सको। तो ट्रेनिंग यानी कि शिक्षा, तो यहाँ पर हम उसे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देंगे, क्वालिटी एजुकेशन देंगे। ये हमारा चौथा लक्ष्य हो गया। अब अगर क्वालिटी एजुकेशन यानी कि अगर हम सभी को शिक्षा प्रदान करना शुरू कर देंगे तो फिर लड़के लड़की में फ़र्क मिट जाएगा, यानी कि जो जेंडर इक्वलिटी है वो सामने आ जाएगी, लड़का लड़की एक समान, लड़का पढ़ गया वो भी डीएम बनेगा, लड़की पढ़ गई वो भी डीएम बनेगी। मतलब डीएम का मतलब समझ रहे हैं ना, गाँव में डीएम बड़ा बहुत भारी पद माना जाता है भी, तो मतलब यही हो गया कि कोई फ़र्क नहीं, दोनों के पावर समान हो गए। तो ये हो गया आपका। इसके बाद फिर जब इतने बड़े पद पर आप पहुंच जाएंगे तो छठा, छह मतलब स्वच्छ, छह स्वच्छ, बस इतना याद रखना, छह स्वच्छ। तो ये क्या हो गया, स्वच्छ क्या होता है, जल और स्वच्छता। तो छठा तो बस बिल्कुल ऐसे याद कर लो कि स्वच्छ जल और स्वच्छता, छह पे है स्वच्छ जल और स्वच्छता, ठीक है। अब अगर स्वच्छ जल और स्वच्छता हमको मिल गई तो हमको कुछ चलने फिरने के लिए गाड़ी चाहिए, घर चलाने के लिए तेल चाहिए, एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, तो सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा चाहिए उसके लिए, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी चाहिए, ठीक है। अब आपको जो है एनर्जी मिल गई, सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा आपको मिल गई, आपको सस्ती बिजली मिल गई, सोलर एनर्जी आपको दे दी गई, तो अब आपका काम क्या है, अगर आपको इतनी सारी चीज़ें मिल गई तो अब आप क्या करेंगे, आपका आर्थिक विकास होना चाहिए और अच्छा काम आप करें, ठीक है, अच्छा काम करें और जिससे आपका आर्थिक विकास हो। Decent work and economic growth. अब डिसेंट वर्क और इकोनॉमिक ग्रोथ जब आप करेंगे तो क्या करेंगे आप, इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होगा आपका, इकोनॉमिक ग्रोथ होगा उद्योग से, नवाचार से। इसके लिए आप क्या खड़ा करेंगे, बुनियादी ढांचा, मतलब उद्योग और नवाचार आप शुरू करेंगे ताकि आपका आर्थिक विकास हो सके। आठवें पर आ रहा है आर्थिक विकास, नौवें पर आ रहा है आपका उद्योग, नवाचार और बुनियादी ढांचा। अब अगर उद्योग, नवाचार और बुनियादी ढांचा ये सारी चीज़ें सबके पास आ गई तो समाज में जो असमानता है वो खत्म हो जाएगी। सभी के पास समान पैसा है, सभी के पास समान सुविधाएं हैं, सभी के पास समान पावर है, तो असमानता, रिड्यूस इनइक्वलिटी, ये हो गया आपका, ठीक है। अब अगर असमानता समाप्त हो जाएगी, सब लोग विकसित हो जाएंगे, और गांव का जब विकास हो जाता है तो फिर क्या बनते हैं, सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़ बनेंगे, टिकाऊ शहर और समुदाय बनेंगे। अब एक टिकाऊ शहर और समुदाय में जहाँ पर सब कुछ आपको उपलब्ध है, वहाँ पर शांति बनी रहे, लोग अच्छे से अपना जीवन बिता सकें, उसके लिए क्या ज़रूरी है कि आप लोग जिम्मेदार उपभोग करें, ठीक है, चीज़ों को जिम्मेदारी से उसका कंजप्शन करें, उसका उपयोग करें, लेकिन प्रोडक्शन भी करें। तो मतलब ये हो गया आपका जिम्मेदार उपभोग और उत्पादन, ये आपका बारहवां नंबर का हो गया। अब जिम्मेदार उपभोग और उत्पादन जब आप करेंगे, जब आपकी फैक्ट्रियां चलने लगेंगी, जब आपके यहाँ पर उद्योग नवाचार सब चलने लगेंगे, तो जलवायु प्रभावित होगा, क्योंकि शहर बन रहे हैं तो पेड़ कटेगा, फैक्ट्रियां लगेंगी, जल निकासी की दिक्कत आएगी, तमाम चीज़ें, तो climate action लेना पड़ेगा। ये आपका तेरहवां लक्ष्य हो गया, climate action, मतलब जलवायु कार्रवाई भी तो करनी पड़ेगी। अब जलवायु कार्रवाई जब आप करेंगे तो सबसे पहले क्या होगा, जल प्रदूषित हो रहा है तो सबसे पहले तो पृथ्वी के नीचे यानी कि जल में जो जीवन है, life below water, वो प्रभावित होगा। ये आपका चौदहवां लक्ष्य हो गया, जल के नीचे जीवन, हमको उसको भी बचाना है। अब वो जब बचेगा तभी तो भूमि पर जीवन चलेगा, life on land, ये पंद्रहवां लक्ष्य हो गया आपका। तो जल के नीचे जीवन चौदहवां है, उसके बाद हम आएंगे पृथ्वी पर जीवन देखेंगे। अब इतनी सारी चीज़ें, इतने सारे डेवलपमेंट हो गए तो आपस में अगर पावर सबके पास आ गई तो आपस में लोग लड़ ना बैठे, इसके लिए शांति और न्याय के लिए मजबूत संस्थाएं बननी चाहिए, पीस एंड जस्टिस के लिए स्ट्रांग इंस्टीट्यूशन बनेंगे, ठीक है। और मैंने बताया था कि ये सारी चीज़ें कब हो पाएंगी, जब आप लोग पार्टनरशिप करेंगे। तो यहाँ पर पूरी कहानी मैंने आपको सुना दी, एक बार साठ में मैं आपको फिर से सुनाता हूँ, फिर से सुन लो। पहला लक्ष्य हो गया गरीबी उन्मूलन, अंतिम लक्ष्य हो गया आपका पार्टनरशिप, दो क्लियर हो गया। अब पूरी कहानी को आप सुनते जाओ और यहाँ पर पढ़ते जाओ। गरीबी उन्मूलन के लिए सबसे पहला काम ये होगा कि आप ये देखो कि कौन-कौन भूखा है, उसकी भूख मिटा दो, शून्य भूख। अब जब भूख मिट जाएगी तो उसका स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा, वो खुश हो जाएगा। जब वो खुश हो जाएगा, स्वास्थ्य अच्छा हो जाएगा, उसकी भूख मिट रही है, तो आप उसको ट्रेनिंग दोगे कि भैया चलो मेरे ऊपर हमेशा डिपेंड मत रहो, चलो ये तुम एजुकेशन लो, क्वालिटी एजुकेशन लो, ताकि ये चीज़ें आप हमेशा रख सको अपने पास। जब शिक्षा आएगी तो लैंगिक समानता आएगी, लैंगिक समानता आ गई तो फिर घर में स्वच्छ जल की जरूरत पड़ेगी, तो ये छठे नंबर का है स्वच्छ, छह से स्वच्छ याद रखना, ठीक है। अब स्वच्छ जल मिल गया तो स्वच्छ जल के बाद हमको स्वच्छ ऊर्जा भी चाहिए, तो स्वच्छ जल के बाद सस्ती और स्वच्छ ऊर्जा। अब सस्ती भी हो गई, स्वच्छ ऊर्जा भी हो गई, तो आपका कर्तव्य क्या है कि आप आर्थिक विकास करें अपना। आर्थिक विकास करने के लिए आप क्या करेंगे, उद्योग नवाचार के लिए बुनियादी ढांचा तैयार करेंगे। अब यहाँ पर जब सबके पास उद्योग नवाचार बुनियादी ढांचा तैयार हो जाएगा तो जो असमानता है वो कम होगी, असमानता कम होगी, विकास होगा, लोग आपस में मिलजुल के रहेंगे, गांव शहर बनेंगे। तो यहाँ पर टिकाऊ शहर और समुदाय जब डेवलपमेंट होगा तो टिकाऊ शहर और समुदाय बनेंगे, और टिकाऊ शहर और समुदाय बनने के बाद क्या होगा, सबसे इम्पॉर्टेंट है कि फिर हमें जिम्मेदार उपभोग और उत्पादन, इस पर ध्यान देना होगा। जितना ईमानदारी से हम उसका कंजप्शन करें और प्रोडक्शन भी करें। तो इसके बाद जब हम सब कुछ कर लेंगे, हमारा विकास होगा, तो विकास क्या लेके आएगा, प्रदूषण लेके आएगा, यानी कि जलवायु कार्रवाई करनी जरूरी हो जाएगी, जलवायु को स्वच्छ रखना ये हमारे लिए ज़रूरी होगा। तो सबसे पहले जब जल, जलवायु की बात हो रही है तो जल सबसे पहले प्रभावित होता है, जलवायु में जल सबसे पहले प्रभावित होगा, वायु उसके बाद जल में जीवन यानी कि जो पृथ्वी के नीचे जीवन है, जल में जो जीवन है, life below water सबसे पहले प्रभावित होगा, तो उसको ठीक करना होगा। उसके बाद धरती पर का जो जीवन है, वायु, पृथ्वी पर जीवन, वो प्रभावित होगा। तो ये सारी चीज़ें कब होंगी, जब हमारे पास शांति और न्याय के लिए मजबूत संस्थाएं होंगी और हम पार्टनरशिप करेंगे। तो इस प्रकार से ये कहानी अगर आप दो तीन बार सुन लोगे तो आपको सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। बाकी ये जो मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ ये आप बिल्कुल नोट कर लो। अगर पीडीएफ चाहिए तो कमेंट करना, मैं इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर ये सेशन आपको पसंद आया है तो प्लीज़ अगर आप चाहते हैं कि आगे भी मैं इस तरह की वीडियोस लेकर आता रहूं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.